हे दोस्तो एक बार फिर से वेलकाम है आप सभी का आपके हे अपने यूट्यूब चैनल और सम ज्यान में और आज हम बात करेंगे बिजली के तार में कई सारे पतले पतले तार क्यों होते हैं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो अगर आपके वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें चैनल सब्सक्राइब करें इस घंटी को दबाएं और स्लैक करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो तार जिसके जरिये बिजली एक जगा से दूसरी जगा तक पहुंचती है और इनी के जरिये बिजली हमारे घरों तक भी आती है और लगबखार एलेक्ट्रानिक उपकरण में तार की जरूरत पढ़ती है लेकिन अगर आपने बिजली के तारों को ज्यान से देखाओगा तो आपने इनने लेकर एक बात नौटेस जरूर की होगी कि बिजली के एक मोटे तार में कई सारे पतले पतले तार होते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि एक मोटे तार के अंदर इतने सारे पतले-पतले तार क्यों दिये जाते हैं। दोस्तों जैसा कि हम सब जानते कि बिजली हमारे घरों तक तारों के दोरा पहुंसती है। और हमारे घरों में जो बिजली आती है वो एसी करन्ट के रूप में आती है। लेकिन एसी करन्ट की वज़े से तारों की स्किन एफेक्ट होती है। अब आपके मन में ये सवाल उट रहोगा कि ये स्किन एफेक्ट क्या होता है। तो आपको बता दू कि तार की जो इसके निया जो बारी सत्य होती है इसी करंट उस पर सबसे जदा प्रभावी होता है और यह तार की बारी सत्य को नुक्सान पहुचा सकता है और इसे ही स्किन एफेक्ट कहा जाता है दोस्तों जैसे जैसे किसी तार के अंदर जाया जाए या उसके केंदर के और बढ़ा जाए तो वैसे वैसे current का प्रवाब कम होता चला जाता है लेकिन अगर मोटा तार लगा दिया जाए तो उसके अंदर तो current flow होगा नहीं सिर्फ उसकी बारी सत्य पर ही current flow होगा तो इसी वज़े से इसकी नेफैक्ट को रोकने के लिए बिजली के तार में कई सारे पत्य पत्य तार होते है क्योंकि इसमें जितने ज़्यादा तार होंगे तो हर तार की बारी सत्य पर current flow होगा दोस्तों गर हर तार की बारी सत्य पर current flow होता है तो current एक समान रूप से पूरे तार में flow हो पाएगा इसके लाबा बिजली के हर तार का कुछ प्रती रोत यानि की resistance होता है चो उसकी लंबाई और चोड़ाई पर depend करता है अगर हम एक मौटे तार का इस्तेमाल करते हैं तो दोस्तों उमीद करते हूँ आपके इस वीडियो में कुछ नया जानने को मिला होगा आपको इस वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बता है और इस तरह की वीडियो आगे भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और थैंक्स वाचिंग